आज मैं बना रही हूँ spring roll की रेसिपी जिसकी सीट आपको बहुत ही इजी तरीके से एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बनेगी इसकी सीट, जो कि आप घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं। और देखिए एकदम ही सॉफ्ट है। ये देखिए इसे जैसे भी मोड़ेंगे बस एकदम सॉफ्ट सीट बनेगी, बहुत ही आसानी से घर के सामान से बन जाएगी और खाने में काफ़ी टेस्टी लगेगी। और ये कभी भी आप बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं महीनों तक, जो कि बनाना आसान है। और कभी भी आपको पार्टी वगैरह हो तो आप इसे बना के पहले से स्टोर करके फ्रीजर में रख लीजिए और महीनों तक आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलिए बनाने के लिए शुरू करते हैं। amita के किचन में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम यहाँ लगा लेंगे आटा spring roll के लिए। तो यहाँ पे spring roll तो मैदे से ही बनेगी, आटा से बनेगी नहीं। तो यहाँ पे मैदा लगा लीजिए आप। तो स्वाद के अनुसार थोड़ा सा इसमें नमक डाल लीजिए और एक चम्मच यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ले रही हूँ, ले लीजिए। सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप आटा लगा लीजिए। ज़्यादा सख्त आटा नहीं लगानी, जिस तरह से रोटी बनती है उस तरह की हमें आटा लगानी है, ज़्यादा गीला भी नहीं और ज़्यादा सख्त भी नहीं। तो रोटी का जिस तरह हम आटा लगाते हैं सेम उसी तरीका का आटा लगा लीजिए। आटा को अच्छे से मसलते हुए इसे हम मसल लेंगे अच्छे से और इसे ढक के कम से कम 10 से 15 मिनट तक के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाए। तो इसे साइड में रख देते हैं और यहाँ पे अब इसकी स्टफिंग के लिए कुछ सब्जियां ले लेते हैं। आप अपने पसंद की जो भी आपको सब्जियां पसंद है वो लीजिएगा। मैं यहाँ पे ले रही हूँ शिमला मिर्च, टमाटर, Patta gobi, बीन्स, हरी मिर्च, अदरक और अगर आप प्याज खाते हैं तो प्याज भी ले लीजिएगा। तो यहाँ पे पहले गाजर को हम छील लेंगे अच्छे से और यहाँ पे लंबे लंबे कटिंग करनी है हमें लच्छे में। लच्छे में जो पतले पतले होती है जूलियन की तरह इसे कटिंग कर लीजिए। देखिए कुछ इस तरह से लंबे लंबे, आप चाहे तो छोटे भी कटिंग कर सकते हैं पर इस तरह से थोड़ा सा ज़्यादा अच्छे लगती है। तो आज मैं बनाऊंगी जो इसकी स्टफिंग थोड़ी सी एक नए तरीके से, जो कि आप वैसे भी आप इसे खा सकते हैं। अब यहाँ पे शिमला मिर्च को भी सेम तरीके से कटिंग कर लीजिए, बारीक बारीक लंबे लंबे जूलियन में। तो इस तरह से शिमला मिर्च को भी मैं कटिंग कर लेती हूँ। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ थोड़ी सी बीन्स, आप चाहे तो ले सकते हैं, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं इसे। तो बीन्स को भी इस तरह से मैं जितनी लंबी हो सके उस तरह से कटिंग कर ली हूँ। तो इस तरह से कटिंग कर लीजिए। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ टमाटर। तो टमाटर का बीज हटा लीजिए क्योंकि ज़्यादा पानी इसमें रिलीज हो जाएगी। तो इसका बीज हटा लीजिए। बीज हटा के सेम लंबे लंबे इसे भी कटिंग हम कर लेंगे बारीक बारीक। अगर आप स्टोर करना चाहते हैं ये spring roll को महीनों तक, तो आप इसमें अगर प्याज डाल रहे हैं तो प्याज मत डालिएगा। मैं यहाँ बगैर प्याज के बना रही हूँ। तो यहाँ पे इसे भी टमाटर को भी लंबे लंबे कटिंग कर लीजिए।
और प्याज डालेंगे तो ज़्यादा दिन स्टोर नहीं हो पाएगी, दो से तीन दिन के लिए ही स्टोर हो पाएगी। और अगर आपको लंबे समय तक स्टोर करने तो प्याज का यूज़ नहीं कीजिएगा। अब यहाँ पे ले रही हूँ पत्ता गोभी। पत्ता गोभी की भी इसी तरह से पतले पतले लंबे लंबे जूलियन में कटिंग कर लीजिए। जितना बारीक हो सके आपसे उतना कटिंग कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए ये पत्ता गोभी भी इस तरह से कटिंग कर लीजिए। अब सारी चीज़ें मैं यहाँ पे कटिंग करके इकट्ठे कर रही हूँ। थोड़ी सी अदरक अदरक भी सेम लंबे लंबे लच्छे में कटिंग कर लीजिए। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो हरी मिर्च। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप हरी मिर्च का यूज़ कीजिएगा और अगर तीखा पसंद नहीं करते हैं तो आप हरी मिर्च को स्किप कर दीजिए। मुझे तीखा पसंद है इसलिए मैं यहाँ पे हरी मिर्च को भी इस तरह से चीरे लगा के ले रही हूँ। तो इस तरह से सारी सब्जियों को मैं कटिंग कर, करके इकट्ठे जमा कर लिया। अब यहाँ पे कोई भी आप पतले तले के कढ़ाई लीजिएगा, हो सके तो लोहे की पतले वाली कढ़ाई है तो वो यूज़ कीजिएगा। कढ़ाई को अच्छे से हाई फ्लेम में एकदम गर्म कर लीजिए पहले। एक चम्मच यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाल लीजिए, थोड़ी सी हींग डाल लीजिए और अदरक और हरी मिर्च जो कटिंग करके रखी है वो डाल लीजिए। अब इसे थोड़ा सा हल्का सा भून लेंगे हम। और जो सख्त वाली जो सब्जियाँ हमारे पास है, गाजर और बीन्स, इसे पहले थोड़ा सा हम भून लेंगे क्योंकि इसे पकने में थोड़ा सा टाइम लगेगी और सारी चीज़ों को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है। तो इसे हम थोड़ा सा पहले भून लेंगे एक बार को और उसके सारी सब्ज़ियाँ हम इसमें मिक्स कर लेंगे। प्याज अगर डाल रहे हैं तो प्याज को भी कटिंग करके सेम साथ में ही डाल लीजिए। सारी चीज़ें यहाँ पे मिक्स कर लेंगे हम इकट्ठे डाल के और गैस की फ्लेम को हाई रखिए क्योंकि जब भी कोई चाइनीज़ रेसिपी बनती है तो उसमें हाई फ्लेम में, क्योंकि हमें ज़्यादा पकाना नहीं है इसे। नमक का यूज़ पहले नहीं कीजिएगा, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा पानी रिलीज़ कर लेगी। तो यहाँ पे एक चम्मच सोए, डार्क सोया सॉस ले रही हूँ। आप अगर कम डार्क वाली है तो ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक चम्मच चिल्ली सॉस। अगर आपको तीखा पसंद है तो चिल्ली सॉस का यूज़ कीजिएगा। अगर तीखा पसंद नहीं है तो आप स्किप कर दीजिएगा। और यहाँ पे एक चम्मच विनेगर ले रही हूँ डाल लीजिए इसमें। स्वाद के अनुसार नमक, और यहाँ पे अगर आपको और ज़्यादा तीखा पसंद है तो चिल्ली फ्लेक्स डाल सकते हैं। और यहाँ पे एक चम्मच काली मिर्च को दरदरा ताज़ा कूट के डालिएगा, उससे फ्लेवर अच्छा थोड़ा सा तीखापन आएगा इसमें। और अगर कम तीखा पसंद है तो यहाँ पे आप टमाटो सॉस का यूज़ कर लीजिएगा। मैं टमाटो सॉस नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे मीठा पसंद नहीं है। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैं नूडल्स को बॉईल करके पहले से रखी थी तो नूडल्स इसमें मिला ली हूँ। आप चाहे तो मिला सकते हैं, नहीं तो बगैर नूडल्स के भी बना सकते हैं। तो ये इस तरह से आप चाइनीज़ थोड़ी सी चाउमीन टाइप का आप इसे वैसे भी आप इसे खा सकते हैं, बगैर स्टफिंग किए भी। तो इस तरह से मैं अक्सर बना के खाती हूँ, जिसे मैं चाउमीन <laughs> बोलती हूँ। तो अगर आपको पसंद है तो इस तरह से चाउमीन बना के आप खा सकते हैं। पर मैं यहाँ पे आज spring roll बना रही तो इसे हम रख देंगे ठंडा होने के लिए। इसी तरह से देखिए, ये इस तरह से भी आप इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में।
इसमें कोई भी ज़्यादा मसाले नहीं लगते इसी तरह से। अब यहाँ पे आटा चेक कर लेते हैं। तो आटा अच्छे से सेट हो चुकी है। अब इसे थोड़ा सा अच्छे से मल लीजिए आटे को, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। अब यहाँ पे इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे हम। रोटी से छोटी लोइयाँ बनानी है, हमें ज़्यादा बड़ी बड़ी लोइयाँ नहीं बनानी है। तो इस तरह से सीट बनाएँगे तो काफ़ी आपको आसान होगी spring roll की सीट बनाना, जो कि आप घर पे आसानी से बना सकते हैं, मार्केट से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये वाली सीट एक साथ बहुत ही जल्दी काफ़ी सारे बन जाते हैं। तो छोटी छोटी लोइयाँ को हम बेल लेंगे। तो इस तरह से सूखे आटा, मैदे वाले आटा को लगा के हम रोटी जिस तरह से बेलते हैं उस तरह से हम बेल लेंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, बस इस तरीके से सेम इसी तरीके से सारी रोटी बेल लीजिए जितने आपको बनाने हैं। तो मैं यहाँ पे एक बार एक बना के आपको दिखाती हूँ, फिर बाद में बनाऊंगी। अब ये सारे बेल ली हूँ मैं। अब यहाँ पे एक रोटी को पहले उठा लीजिए। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम इसमें लगा लेंगे रिफाइंड ऑयल और यहाँ पे थोड़ा सा आटा को स्प्रिंकल कर लेंगे। आप चाहे तो आटा और ऑयल को पहले से मिंगा मिक्स करके भी रख सकते हैं, पर मैं इसे साथ के साथ इस तरह से कर दे रही हूँ। अगर आपके पास इजी करना है तो दोनों को मिक्स करके रख लीजिए। अब इसके ऊपर से दूसरी रोटी रखेंगे हम। सेम साइज की रोटी बनाइएगा। तो इस तरह से रखने के बाद फिर इसमें थोड़ा सा हम ऑयल डाल लेंगे, रिफाइंड ऑयल, और थोड़ा सा इसमें मैदा स्प्रिंकल कर लेंगे। तो इस तरह से मैदा स्प्रिंकल करके इसमें थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे चम्मच से। अब तीसरी रोटी इसके ऊपर रखेंगे। सेम साइज की रोटी होनी चाहिए ताकि सारी चीजें सेम हो। तो इस तरह से तीसरी रोटी रखेंगे। अब इसे इस तरह से दबाते हुए हम इस तरह से दबा देंगे और इसे सूखे आटे लगा के इसे हम जिस तरह से रोटी बेलते सेम उसी तरीके से हम जितनी पतली रोटी होती है उतनी पतली हम इसे बेल लेंगे। तो यहाँ पे बनाना बहुत ही आसान है इस तरह से सीट आपको, जो कि कोई भी बना सकता है, बहुत ही इजी है। तो इस तरह से सीट बना लीजिए आप इकट्ठे सारे। तो ये देखिए इस तरह से रोटी जितनी पतली होती है उतनी रोटी पतली जितनी बेल लीजिए आप। मेरे किचन में काफी धूप आती है, जो देख रहे हैं आप इतनी ज्यादा। तो अब यहाँ पे तवा को गर्म कर लीजिए मीडियम फ्लेम में, ज्यादा हाई फ्लेम में गर्म मत कीजिएगा। अब जब थोड़ी थोड़ी ड्राई हो जाए ये रोटी तो हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए काफी अच्छे फूलने लगी, मतलब परत अलग हो रही है। तो इसी तरह दूसरी साइड से भी सेक लेंगे और इसे हम निकाल लेंगे। ज्यादा पकाना नहीं है हमें इसे, बस हल्का सा ड्राई करना है। अब इसे देखिए अपने आप ये परत छोड़ रही है। तो इस तरह से सीट बना के बना सकते हैं आप। इस तरह से ये देखिए निकल रही है काफी जल्दी, आसानी से ये निकल जाती है, कोई भी टूटने का कोई सवाल नहीं, और काफी पतली बनती है। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से सीट को हम बना सकते हैं बहुत ही आसानी से और काफी पतली भी है। तो ये एक, एक सीट हमारी बन गई देखिए इस तरह से।
अब इसी तरह से हम दूसरी सीट भी निकाल लेते हैं, वो भी सेम तरीके से निकालना है, क्योंकि ये खुद ब खुद छोड़ने लगती है सीट। ये देखिए दूसरी निकाल के दिखाती हूँ आपको। तो इस तरह से, तो इस तरह से दूसरी सीट भी निकाल लीजिए। तो इस तरह से सीट बना के आप पहले रख लीजिए, उसके बाद बनाएंगे हम spring roll. तो इसी तरह से बनाने के लिए सेम तरीके से हम सारे सीट को पहले बना लेते हैं, उसके बाद हम बनाएंगे spring roll. तो यहाँ पे इसे रखती हूँ ढक के। अब ये देखिए मैं सारी रोटी को पहले से बना के तैयार करके रख लिया। अब हम एक दूसरे में जिस तरह से तेल लगा, तेल डाल के रिफाइंड ऑयल, थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल करेंगे, फिर दूसरी रोटी रखेंगे, फिर ऑयल लगाएंगे, फिर आटा स्प्रिंकल करेंगे, फिर मिक्स करेंगे, फिर तीसरी रोटी रखेंगे। सेम तरीके से उसके अच्छे से इसे बड़ी सी रोटी बेल लेंगे, जितनी पतली रोटी होती है। तवा को मीडियम फ्लेम में गर्म करेंगे और इसे हल्का हल्का रोस्ट सेक लेंगे इसे। और उसके बाद ये परत देखिए निकल रही है। तो बस इसी तरीके से हम सारी सीट इकट्ठे पहले बना लेंगे। ये देखिए इतनी अच्छी है, इतनी सॉफ्ट है कि ये कोई टूटेगी नहीं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे हाथों से मोड़ के दिखा रहे हो, देखिए एकदम मैं इसे मोड़ दे रही हूँ, फिर सेम साइज पे ये आ जा रही है। तो इसी तरह से सारा बना के आप इसे ढक के पहले रखिएगा, नहीं तो सूख जाएगी। इसे किसी भी किचन टॉवल से ढक लीजिए या प्लेट से। अब यहाँ पे थोड़ा सा Maida ले लीजिए और थोड़ा सा यहाँ पे पानी डाल के लई बना लीजिए, ताकि हम जब बनाएंगे spring roll तो उसमें लगाने के काम आएंगे। तो इस तरह से बना के रख लीजिए। अब एक यहाँ पे सीट ले लीजिए। सीट में अब हम डालेंगे जो हम तैयार करके रखे हैं, रखे हूँ अंदर वेजिस, वो हम डाल लेंगे। और इस तरह से साइड से मोड़ लीजिए, उसके बाद इस तरह से फोल्ड कर लीजिए, मोड़ लीजिए। अब जो लई बना के रखे जो Maida का घोल, उसे हम लगा लेंगे यहाँ पे। इस तरह से अच्छे से चिपकाइएगा, नहीं तो इसमें तेल घुस जाएगा जब हम इसे फ्राई करेंगे। तो इस तरह से इसमें लगा लेंगे और इसे टाइटली मोड़ लेंगे। ये देखिए इस तरह से लगा लीजिए। अब इसे साइड से भी थोड़ा सा लगा के अच्छे से इस तरह से टाइटली मोड़ लीजिए। तो इस तरह से बना के नाश्ता आप रख सकते हैं। अगर आपके पास कोई पार्टी हो, ओकेजन हो, तो आप इस तरह से तैयारी करके पहले से भी रख सकते हैं। अब दूसरी बना के एक बार और दिखाती हूँ आपको। तो फीलिंग ज़्यादा मत डालिएगा, जितना आ रही है उतना ही डालिएगा। इसमें साइड से पहले मोड़ लेंगे, फिर इस तरह से टाइटली इसे मोड़ मोड़ेंगे। फिर हम इसमें लई लगा लेंगे, जो Maida का घोल तैयार करके रखी हूँ, इस तरह से लगा लीजिए इसमें। अब इसे अच्छे से टाइटली इसे इस तरह से चिपका देंगे, जो कि अच्छे से कोई खुले ना, इस तरह से इसे चिपकाना है। तो इसी तरह से हम सारे बना लेंगे, जितने भी हमें spring roll बनाने हैं सारे इकट्ठे बना के रख लीजिए। तो ये सारे मैंने तैयार कर लिए, ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे अब स्टोर कर सकते हैं आप, इसे बना के इस तरह से स्टोर कर लीजिए महीनों तक फ्रीजर में रख के, जो कि जब भी आपको खाने का मन हो तो आप निकाल के इसे फ्राई करके खा सकते हैं। तो जब भी स्टोर करें तो आप इसमें प्याज का इस्तेमाल नहीं कीजिएगा, तो क्योंकि प्याज डालने से खराब हो जाएगी, तो इसमें प्याज का यूज मत कीजिएगा। अगर आप स्टोर कर रहे हैं तो इस तरह से किसी भी एयर टाइट डब्बे में डाल के आप फ्रीजर में स्टोर कर लीजिए। अब यहाँ पे मैं सेलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो थोड़ा सा इसमें ऑयल डाल लीजिए। अब मैं ऑयल को ज़्यादा गर्म मत कीजिएगा, लो टू मीडियम में इसमें फ्राई कीजिएगा। ज़्यादा हाई फ्लेम में इसे फ्राई करेंगे तो बबल्स आ जाएँगे, इसलिए लो टू मीडियम में इसे फ्राई कीजिएगा धीरे धीरे ताकि अच्छी क्रिस्पी बने और टेस्टी बने। तो इस तरह से हम फ्राई करेंगे इसे ताकि कोई भी बबल्स ना आए। खाने में काफ़ी तीखी चटपटी बनी है ये रेसिपी, मुझे तो काफ़ी पसंद है। आपको कैसी लग रही है हमें ज़रूर बताइएगा। अब इसे इस तरह सुनहरा कलर होने तक हम इसे फ्राई करेंगे, अलटते पलटते अच्छे तरीके से, क्योंकि मैं ज़्यादा ऑयल नहीं डाली हूँ, थोड़ी सी ऑयल में इसे सेलो फ्राई की तरह ही इसे फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ये देखिए काफ़ी सुंदर कलर आई हुई है। तो इस तरह बना के निकाल लेंगे। सेम तरीके से दूसरे बैच भी हम इसमें डाल देंगे। और सेम अगर आपका ऑयल ज़्यादा गर्म हो चुका है तो आप थोड़ी देर के लिए ऑयल को गैस ऑफ करके थोड़ी सी ठंडा कर लीजिएगा, तो उसके बाद डालिएगा। अब ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है, एकदम काफ़ी क्रिस्पी और अंदर से काफ़ी चटपटी टेस्टी बनी है। कट करके दिखाती हूँ आपको। ये रेसिपी काफ़ी टेस्टी लगी खाने में हमें। आपको कैसी लग रही है कमेंट करके जरूर हमें बताइएगा। मुझे तो काफ़ी पसंद है ये वाली रेसिपी। तो इस तरह से बनाइए, खाइए और हमें बताइए कि कैसी लग रही है रेसिपी। अच्छी लग रही है तो भी आप बता सकते हैं, बुरी लग रही है तो भी। मुझे तो बहुत ही टेस्टी लगी खाने में जब मैं इसे बनाई तो, और स्टोर करके मैं नेक्स्ट डे इसे फ्राई भी की थी। तो इस तरह से बनाइए, खाइए और जुड़े रहिए। Thank you watching my video, bye bye, take care. तो मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ। सी यू.